गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टी वन आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपना टीचर का नाम लिख लीजिए। आज हम लोग पढ़ेंगे लाइट के बारे में बच्चों। देखिए यहाँ लिखा है, we all know that the image of an object is formed on the retina, यानी हम सब जानते हैं कि किसी भी वस्तु की इमेज जो है वो हमारी आंखों में किस जगह पे बनती है, रेटिना में बनती है। However, the impression of an image does not vision immediately from the retina. कहते हैं कि कभी भी किसी भी चीज़ की जो परछाई है, जो इमेज है, वो एकदम ही से फिनिश नहीं होती, एकदम ही से वैनिश नहीं होती, साफ नहीं होती है रेटिना पर से। It persist there about one upon sixteen of a second, लगभग वो एक बटे में सोलह सेकेंड तक हमारी आंखों पे मौजूद रहती है। सो, इसी वजह से if a still image a moving object are flashed on the eye at sixty, uh, 16 or a rate faster than 16 per second, यानी कि अगर हमें को-, कोई इमेजेस, कुछ ऐसी तस्वीरें हों, ऐसे पिक्चर्स हों जो एक के बाद एक स्पीड में दिखाई जाएं, जो या तो 16 सेकंड या 16 सेकंड से भी कम स्पीड में या थोड़ा सा उससे ज़्यादा स्पीड में फटाफट फटाफट एक के बाद एक निकलती दिखाई दें, तो वो हमें ऐसा लगेगा जैसे वो चल रही हैं। Then the eye will express, uh, experience that object is moving like a movie, यानी कि फिर हमें हमारी आंखों को ऐसा लगेगा कि जो ऑब्जेक्ट हैं या ये जो चीज़ें हैं, जो ये फ़ोटोज़ हैं, वो क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, जैसे कि एक मूवी करती है। यहाँ लिखा है let's understand it through an activity. चलिए इसको हम लोग एक एक्टिविटी के ज़रिए समझने की कोशिश करते हैं। तो कैसे समझेंगे, चलिए देखते हैं। बोलते हैं एक्टिविटी करिए। Take a square piece of a cardboard with dimension between the range of six, uh, six to eight centimeter. अब आपको क्या करना है, एक कार्डबोर्ड लेना है जिसका डायमेंशन होना चाहिए 6 और 8, आपको 6 और 8 के रेशियो में उसको, अ, कर लेना है, काट लेना है। Make two holes on the right and left edge, यानी उसके सीधे राइट तरफ और लेफ्ट तरफ दोनों तरफ एक एक होल कीजिए कार्डबोर्ड की तरफ। And interest string passing through the holes. अब आपको उन दो होल्स के अंदर से आपको क्या निकाल देना है, स्ट्रिंग यानी धागे को निकाल देना है। जैसा कि आप लोग वो बनाते हैं ना, क्या बोलते हैं वो जो लट्टू टाइप का हाथ पे बनाते हैं चलाने के लिए, यू और यो यो की तरह ही जो एक और होता है जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह के ढकने से आप लोग बनाते हैं, है ना, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है उसका भी। बोलते हैं paste a cage on the front. अब आपको क्या करना है, उसके एक तरफ आपको केज लगाना है। केज किसे कहते हैं? पिंजरे को कहते हैं। और दूसरी तरफ आपको क्या लगाना है? Cage of front side of the cardboard and the bird is the flip side. और दूसरी तरफ जो है आपको क्या लगा लेना है? बर्ड की तस्वीर लगा लेनी है, यानी चिड़िया की तस्वीर लगा लेनी है। फिर आपको क्या करना है? उसे ज़ोर से घुमाना है। Hold the string from both side and twirl the string many times. और आपको उसको ट्विल कर लेना है, घुमा लेना है, ठीक है। आफ्टर that उसके बाद आप उसे छोड़ देंगे, रिलीज़ कर देंगे तो वो घूमने लगेगा। कैसे लगेगा? घूमने लगेगा, यानी आगे का पीछे, पीछे का आगे होने लगेगा। While doing the above step, जब आप ये सारे स्टेप्स कर लेंगे, we see the cardboard moving fast, तो आपकी कार्डबोर्ड जो है वो बहुत तेज़ स्पीड में भागेगा। Which creates, जो कि क्रिएट्स करेगा इल्यूशन, यानी धोखा करेगा, that the bird in the inside the cage. आपको ऐसा महसूस होगा कि जो चिड़िया है वो केज यानी पिंजरे के अंदर है, है ना। तो ये क्या होता है, ऐसा भ्रम होता है। देखिए मुझे पता है आप लोगों को ये थोड़ा सा समझने में मुश्किल हो रही होगी, लेकिन अगर आप लोग एक बात नोटिस करी हो तो आप लोग का वो एक कार्ड टाइप का आता है, जो आपकी ड्राइंग बुक्स होती है, कलरिंग बुक्स होती है, उसमें होती है, उसमें कुछ चित्र बने हुए होते हैं, दो चित्र एक साथ होते हैं। फिर उसको ना ऐसे हल्का सा हिला के ज़रा सा टेढ़ा करके देखते हैं तो हमें वो चित्र चलते हुए नज़र आते हैं। देखा है आपने? वो इसी का ही कुछ कुछ एग्जाम्पल है, ठीक है। आगे बोलते हैं डू you know, कि आपको पता है the same phenomena happen when we watch a movie clip where movie move than twenty four image are flip in a particular order in one second. अब बोलते हैं क्या आपको मालूम है कि जो हमें मूवी क्लिप दिखती हैं चलती हुई, उनके लिए भी सेम फिनोमिना है, यही तरीका अपनाया जाता है। उसमें भी क्या करते हैं, वो एक मूवी क्लिप बनाते हैं और उसमें चौबीस फ़ोटोज़ एक के बाद एक, एक के बाद एक लगाते हैं एक सेकंड में, है ना। जिसके बाद क्या होता है कि the confused, this confuse the eyes to believe we are watching a movie, और यही हमारी आंखों को कंफ्यूज करते हैं और हमें ऐसा महसूस होता है कि हम कोई मूवी देख रहे हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को यहाँ तक वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग पूछ सकते हैं। फिलहाल हम लोग चेक योर सेल्फ की तरफ चलते हैं। यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है the image of an object is made on which part of the eye, यानी कि हमारी आँख के किस पार्ट पर इमेज बनती है। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं। देखिए आप यहाँ लिख सकते हैं the image of an object is formed on the retina, a part of our eyes, यानी कि जो इमेज है वो रेटिना पे बनता है, जो हमारी आँख का एक हिस्सा है। कर लेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ आपको लिखा है how long does the impression of an image persist on their, on the retina, यानी कि रेटिना के ऊपर जो इमेज है वो कितनी देर तक ठहरी रहती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
आंसर यहाँ से लिखेंगे the effect of the image formed on the retina last is for one one upon में सिक्सटीन सेकेंड्स, यानी कि जो रेटिना पे इमेज बनती है अगर उस उस ऑब्जेक्ट को वहाँ से हटा भी लिया जाए तब भी हमारी आँख पे एक बटे में सोलह सेकेंड तक उसकी परछाई रहती है। अब आपको तीसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है यहाँ पे, how are we able to watch movies, हम मूवीज़ को देखने के लिए किस तरह से एबल होते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे एक्चुअली इन अ मूवी, एक मूवी में क्या होता है मोर देन 24 पिक्चर्स, 24 पिक्चर्स से ज़्यादा होती हैं जो कि आपको एक सेकंड में दिखाई जाती हैं, ठीक है। इसीलिए हमारी आंखों को ऐसा महसूस होता है, ऐसा धोखा होता है कि वो चल रही हैं। कर लेंगे। अब यहाँ देखिए आपको अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, question number four, how to take care of eyes, हम अपनी आंखों की टेक केयर, अपने आप आंखों की हिफाजत कैसे कर सकते हैं। राइट फोर मेजर फीचर, अब आपको इनके चार मेन चीज़ें लिखनी है जिनको हम इस्तेमाल करके या यूज़ करके या अपनी लाइफ में अपना कर हम आंखों का अच्छे से देखभाल कर सकते हैं। चलिए इसका आंसर देख के वीडियो फिनिश करते हैं। देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं। नंबर वन कि हमें अपनी आंखों को wash the eyes with clean water two और थ्री टाइम्स अ डे, एक दिन में कम से कम दो से तीन बार आपको साफ़ पानी से अपनी आंखों को धोना चाहिए। Use sun glasses is strong sunlight, जब तेज़ धूप की रोशनी हो उस वक्त आपको सन ग्लासेस का इस्तेमाल करना चाहिए। Green vegetable, seasonal fruits and milk should be consumed, यानी कि हमें क्या करना चाहिए, हरी सब्जियां और सीजनी फल जो होते हैं साथ में दूध भी पीना चाहिए। इसके बाद बोलते हैं वेल स्टडिंग, जब आप पढ़ रहे हों there should be proper amount of light in the room, यानी कमरे में जो लाइट है उसकी पूरी मात्रा होना चाहिए। And reading should be done well sitting, यानी कि जब आप रीडिंग कर रहे हो तो उसे बैठ के पढ़ें, ना कि लेट कर। लोग अक्सर औंधे होकर लेट जाते हैं और उसके बाद बुक्स की रीडिंग करते हैं, तो ये एक गलत बात है, है ना, इससे आंखें ख़राब होती हैं। तो चलिए आप लोग इसे कर सकते हैं। आज की वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं। आज की वर्कशीट में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.